गुरु महाराज, गुरु महाराज, स्वीकार करो मेरा प्रणाम श्री श्री परभंस योगानन जी की जै हो, योगी कथामरत परिछेद 42, अपने गुरु के साथ अंतिम समय गुरु जी, आज आपको अकेला पाकर मैं अत्यंद प्रसन्न हूँ हाथ में फलों और गुलाब के फूलों की सुगंद भरी थैली लिए मैं श्री रामपूर आश्रम में अभी अभी पहुंचा ही था श्री युक्तेश्वर जी ने अत्यंद नीरी हिभाव से मेरी ओर देखा तुम्हारा अभिप्राई क्या है? गुरु देव कमरे में चारों ओर द्रिष्टी दोणाने लगे मानों वहां से निकल भागने का रास्ता खोज रहे हूँ गुरु देव, आपके चर्णों में जब मैं पहली बार उपस्तित हुआ तब मैं हाइ स्कूल का एक अल्प वयस्क चात्र था अब मैं बड़ा हो गया हूँ अब एक दो केश भी श्वेत हो गये हैं आप प्रथम दिन से आज तक मेरे उपर निरव प्रेम की वर्षा करते आ रहे हैं पर क्या आपके ध्यान में अभी यह बात आई कि केवल प्रथम साक्षातकार के दिन ही एक बार आपके मुख से निकला था कि मैं तुमको प्यार करता हूँ गुरुदेव ने नीचे के ओर देखते हुए कहा योगानन्द क्या मूख अंता करण में भली भांती सुरक्षित प्रगाढ प्रेम की भावनाओं को आपचारिक रूप से वानी द्वारा प्रकट करना आवश्यक है गुरुदेव मैं जानता हूँ कि आपको मेरे प्रती अगाढ प्रेम है पर मेरे ये भावतिक कान आपके मुख से उन शब्दों को पुनह सुनने के लिए तरस रहे हैं अच्छा जैसे तुम्हारी इच्छा अपने विवाहित जीवन में मैं एक पुत्र पाने का आकांक्षी था ताकि मैं उसे योग मार्ग की शिक्षा दे सकूँ किन्तु जब तुमने मेरे जीवन में प्रवेश किया तब मैं संतुष्ठ हो गया तुम्हें पाकर मेरी पुत्र की साध मिट गई श्री युक्तेश्वर जी की आँखों में दो बड़े अश्रुबिंदू टपक पड़े उन्होंने कहा योगानन्द मैं तो तुम्हें हमेशा प्यार करता हूँ उनके स्नेह भरे शब्दों से मेरा हृदय विगलित हो उठा और ऐसा लगा कि उस पर से एक बड़ा बोज उतर गया मैंने कहा गुरुदेव आपके उतरने मेरे लिए स्वर्ग का द्वार खोल दिया है मुझे उनके भावावेशहीन और आत्मस्त स्वभाव का परिचे था तथा पी उनकी चुपी पर मैं आश्चर्य चकितो उड़ता था कभी कभी मेरे मन में यह आशंका पैदा हो जाती थी कि उनको संतुष्ट करने में मैं विफल हूँ उनके अद्वुत स्वभाव का पून परिचे पाना कठिन था उनका स्वभाव गंभी रस्थिर और बाह्य जगत के लिए अनधी गम्य था जिसके सारे मूलियों की सीमा को वे बहुत पहले ही पीछे छोड़ चुके थे कुछी दिनों बाद मैंने अलबर्ट हॉल में एक बड़ी सभा के समक्ष वियाख्यान दिया उस अवसर पर श्री उक्तेश्वर जी संदोश के महराजा और कलकत्ता के मेर के साथ मंच पर बैठने को सहमत हो गए गुर्देव ने उस समय मेरे वियाख्यान के संबंध में कोई मनतव यव्यक्त नहीं किया पर मैं वियाख्यान के बीच बीच में उनकी ओर देखता रहता था और मुझे ऐसा प्रतीत होता था कि वे प्रसंद है इसके पश्चाद श्री रामपूर कॉलेज के विद्यार्थियों के समक्ष वियाख्यान देने का प्रसंग उपस्तित हुआ जब मैंने अपने पुराने सहपाठियों को और उन्होंने अपने पुराने पागल सन्यासी को देखा तब सबके नेत्रों से आनंद आश्रु बहने लगे उस समय के दर्शन शास्त्र के मेरे प्राध्यापक डॉक्टर घोशाल ने आगे आकर मेरा अभिननदन किया हमारे पुराने सारे भ्रम काल के एंद्र जालिक स्पर्ष से तिरोहित हो चुके थे दिसंबर के अंत में श्री रांपूर आश्रम में मकर संक्रांती का उच्सव मनाया गया श्री युक्तेश्वजी के शिश्यगण सदा की तरह दूर निकट सब जगह से एकत्र हुए थे भक्तेई संकीर्तन, कृष्ण दा का मधुर कंठगान, आश्रम के छात्रों द्वारा तैयार प्रसाद ग्रहन, खुले आकाश के निचे आश्रम के खचाखच भरे प्रांगन में गुरुदेव का ज्ञान गर्भित उपदेश, एक के बाद एक स्मृतियां, सुखत स्मृतियां, तथा पी आज की रात एक नया कारिक्रम होने वाला था योगानन्द, आज की सभा में तुम व्याख्यान दो, अंग्रेजी में अत्यंद असाधारन अनुरोध करते समय गुरुजी की आँखों में, कौतु हल सी हसी चमक रही थी जहाज में पहली बार अंग्रेजी में वक्तृता देने का प्रसंग उपस्तित होने पर मेरी जो दुर व्यवस्था हुई थी क्या वही बात उन्हें याद आ गई थी? मैंने श्रोता गुरुबंधों को वह कहानी सुना कर गुरुदेव के प्रतीश रध्धा निवेदन करते हुए अपना व्याख्यान समापत किया मैंने व्याख्यान के अंत में कहा ऐसी बात नहीं कि मुझे गुरुदेव का सर्व व्यापक और अमोग मार्ग दर्शन केवल उस समुद्री जहाज पर ही मिला बलकि अमरीका के विशाल और सतकार शील भूमी पर मेरे पंद्रह वर्ष के निवास में वह प्रत्य एक दिन प्राप्त होता रहा है अतितियों के चले जाने के बाद श्री युक्तेश्वर जी ने मुझे उसी शयनागार में बुलाया जहां वे पहली बार मुझे त्योहार के अवसर पर मिले थे उनके तख्त पोश पर सोने की मुझे अनुमती मिली थी आज की रात मेरे गुरू वहां शांत बैठे थे उनके चरंड तल में शिश्यगन अर्ध चंद्राकार बैठे हुए थे योगानन्द क्या तुम इसी समय कलकता लोट रहे हो अच्छा कल एक बार यहां पुनहा आ जाना मुझे तुमसे कुछ बाते कहनी है दूसरे दिन अपरान मैं श्रियुक्तेश्वर जी ने आशिर्वचनों के साथ मुझे उच्चतर सन्यास की परम हमस उपाधी प्रदान की नत जानू होकर मैंने उनके चरणों में प्रणाम किया उन्होंने कहा इस नई उपाधी ने अब तुम्हारी पुर्व उपाधी स्वामी का स्थान ले लिया है यह विचार कर कि मेरे अमरिकन शिश्यों को परम हमस जी का उच्चानन करने में कितनी कठनाई का सामना करना पड़ेगा मैं मन ही मन हसने लगा इस जगत में अब मेरा कार्य पूरा हो गया है अब तुम्हें ही उसे आगे चलाना होगा गुरुदेव ने शांत स्वर से कहा उनके नेत्रस्थिर और शांत थे भै से मेरा हुरदय धड़कने लगा श्रीयुक्तेश्वर जी ने कहा पुरी के हमारे आश्रम का कार्यभार संभालने के लिए किसी को भेच दो मैं सब कुछ तुम्हारे हातों में सौप रहा हूँ तुम अपने जीवन की तथा इस प्रतिष्ठान की नौका को दिव्यत तट तक सफलता पूरवक ले जा सकोगे अश्रुपूरित नेत्रों के साथ मैंने उनके चर्णों को हृदे से लगा लिया उठ खड़े होकर उन्होंने मुझे सनेह भरा आशिर्वाद दिया बाद में उन्होंने मेरे साथ अपनी परी संपत्ती की व्यवस्था से संबंधित कानूनी पहलूओं पर विस्तुर चर्चा की ऐसी संभावना थी कि उनके शरीर त्याक के बाद उनके सगे संबंधी दो आश्रमों एवं उनकी अन्य संपत्यों पर कबजे के लिए मुकदमा आबाजी शुरूर कर देंगे वे इस संभावना को दूर कर देने के लिए सुख थे क्योंकि उनकी इच्छा थी कि उनकी संपत्ती केवल धार्मिक एवं जुनोपकारी कारियों के लिए ही अर्पित कर दी जाए एक दिन अपरान में मेरे गुरू बंधू अमूल्य बाबू ने मुझे बताया हाल ही गुरू जी के खिदिरपुर जाने का प्रबंध किया गया था पर वे नहीं गए यह सुनकर मेरा सारा शरीर अब शकुन की आशंका से सिहर उठा मेरे बार बार पूछने पर श्री युक्तेश्वर जी ने उत्तर दिया अब मेरा खिदिर पुर जाना नहीं हो सकेगा एक शन के लिए गुरुदेव एक भैभीत शिशु की भांती कांप उठे अश्रु रुद्ध कंठ से विंती भरे स्वर में मैंने कहा गुरुजी ऐसा मत बोलिये मेरे सामने अब ये सब बातें कभी नहीं कहिए श्री युक्तेश्वर जी के मुख पर प्रशान्त हसी खिल उठी यद्यपी उनका 21 वर्ष चल रहा था तथा पिवे काफी स्वस्त और बलिष्ट दिखाई पड़ रहे थे दिन प्रति दिन गुरुदेव की नीरव किन्तु प्रखर स्नेह धारा का रस पान करते हुए उनके भावी तिरोधान के विविद संकेतों को मैंने मन से निकाल दिया गुरुदेव को बंगला पंचांग से कुम्भ मेले की तिथी दिखाते हुए मैंने कहा गुरुदेव इस मास प्रयाग में कुम्भ मेला लग रहा है क्या तुम कुम्भ मेले में सच मुझाना चाहते हो मैं यह नहीं समझ पाया कि उनकी इच्छा नहीं है कि मैं कुम्भ मेले में जाओ मैंने कहा एक बार आपने कुम्भ मेले में बाबा जी का पुन्य दर्शन प्राप्त किया था शायद इस बार मुझे भी वह दुरलब सौभाग्य प्राप्त हो जाए मैं नहीं समझता कि वहाँ उनसे तुम्हारा साक्षातकार होगा यह कहकर मेरे गुरु मौन होगे वे मेरे कारिक्रम में बाधा डालना नहीं चाहते थे जब दूसरे दिन प्रात हकाल मैंने एक छोटे दल के साथ प्रया के लिए प्रस्थान किया तब गुरुदेव ने अपने स्वाभाविक ढंग से शान्ती से मुझे आशिरवाद दिया सपश्ट है कि श्रीक तेश्वर जी के वेवहार का अर्थ क्या है यह मैं उस समय ठीक ठीक समझ नहीं पाया शायद इसका कारण यह हो रहा है कि भगवान की यह इच्छा नहीं थी कि अपने गुरु के महा प्रयान को मैं नितांत निर उपाय और असहाय रुप से देखता रहूं मेरे जीवन में हमेशा ऐसा ही संयोग रहा है कि जब कभी मेरे किसी प्रियजन की मृत्यू हुई भगवान कृपा करके मुझे उस करुण दृष्च से दूर रखने की सदा व्यवस्था करते आएं हैं अपने दल के साथ मैं 23 जन्वरी 1936 को कुम्भ मेले में पहुँच गया प्रायहा 20 लाख लोगों की जन मेदिनी उमड पड़ी थी कितना विराट और अधुखत दृष्य था वह अधेने से अधेने किसान के अंतहकरण में भी आत्मा के मूल्य तथा भगवत प्राप्ति के लिए सारे सांसारिक बंधनों से मुक्त साधू संतों के प्रती जो पूज्य भाव है वह भारती अजन्ता की एक विशेस्ता है अवश्य ही छद्मवेशियों और पाखंडियों की भी कमी नहीं है पर उन थोड़े से सच्छे साधू संतों के कारण जिनके आविरभाव से सारा देश इश्वरी आशिरवात से पुनीत हुआ है भारती अजन्ता समस्त साधू समाच की प्रतीश धाभाव रखती है जिन पास्चातियों ने यह विराट द्रिश देखा है उन्हें राष्ट की नाड़ी के स्पंदन और उस आध्यात्मिक उत्साह का दर्शन करने का अपूर्व अफसर मिला है जिसके बल पर काल के कठोर आगहात के सम्मुख भी भारत अदम्य प्राण शक्ती प्राप्त करता रहा है पहले दिन का समय केवल इधर उधर घूम फिरकर देखने में ही व्यतीत हो गया पाप प्रक्षाणन के लिए हजारों यात्री गंगा के पवित्र जल में सनान कर रहे थे ब्राहमन पुरोहेत शास्त्रुक्त विधी से पुजा पाथ हवन आधी कर करा रहे थे शांत साधू सन्यासियों के चरणों में धार्मिक जनता नाना प्रकार के भक्ती अर्ग्य अर्पित कर रही थी पंक्ती के बाद पंक्ती, हाथी, दल, आभरन, अलंकार से सज्जित, अश्व, दल और राजपुताना के धीमी गती से चलने वाले उंठ कतार में धीरे-धीरे चल रहे थे उनके पीछे हातों में रेशम या मखमल की पताकाएं तथा सोने और चान्दिक के दंड लिए नागा साधुओं का विचित्र धार्मिक जुलूस चल रहा था केवल कौपी न धारन किये साधु सन्यासी छोटे-छोटे दलों में शान्त के साथ बैठे थे वे सारे शरीर में भस्म रमाय हुए थे जो सर्दी और गर्मी से उनकी रक्षा करती थे सबके ललाट में तृतिय नेत्र का प्रतीक चंदन का तिलक विराजमान था मुंडित मस्तक, गैरिक वसन और दंड कमंडलू धारी हजारो स्वामी वहां उपस्थित थे शिश्यों के साथ धर्मा लोचना करते समय या भ्रमन करते समय उनके चहरों पर त्याग की शान्ती की आभाच चमकती रहती थी यत्र तत्र व्रक्षों के नीचे धूनी रमाये रंग बिरंगे साधूं के दल बैठे हुए थे वे अपने सिर पर जटाओं के जूड़े बांधे हुए थे कई ऐसे साधू भी थे जिनकी दाढ़ी कई फूट लंबी थी वे उन्हें समेट कर गांठ दे कर बांधे हुए थे उनमें से अनेक ध्यान लगाए बैठे थे अथवा अपने सामने से गुजर रहे जन समूँ को अहात उठाए आशेरवाद दे रहे थे इस जन समूँ में भिक्षुकी भी थे हातियों पर विराजमान राजा भी थे रंग बिरंगी साडियां पहने और चूडियां तथा पाजेब की रुन जुन्ध हने निकालती स्त्रियां भी थी कई फकीर ऐसे दिखाई पड़े जो अपने दुबली पत्ली बाहों को विचित्र प्रकार से उपर उठाए हुए बैठे या खडे थे ध्यान करने के लिए केहुने टेकन लिये हुए ब्रह्मचारी भी काफी संख्या में उपस्तित थे अनेक अलभ्य साधु भी मेले में विध्यमान थे जिनका आंतरिक परमानंद बाह्य गंभीरता में चिप गया था मेले के सारे कोला हल को ढगते हुए मंदिर का घंटा नाद अविरत सुनाई दे रहा था मेले में दूसरे दिन मैं और मेरे साथ ही अनेक आशमों और आस्थाई कुटियों में गए वहां जाकर हम लोग साधु संतों का दर्शन करते एवं उन्हें प्रणाम करते गिरी संप्रदाए के मंदलेश्वर को प्रणाम कर हमने उनका आशिरवात प्राप्त किया उस क्षीन काए तपस्वी के नेत्रों से तेज फूटा पड़ रहा था इसके बाद हम लोग एक अन्य आशम में गए उस आशम के गुरू नौ वर्षों से मौन वरत का पालन कर रहे थे और केवल फलाहार किया करते थे आशम के मंडप में वेदी पर सर्व शास्त्र पारंगत एक प्रज्ञान चक्षू अंध साधु विराज थे सभी संप्रदायों के वे श्रद्धास पद थे उस शान्थ आशम में वेदान्त पर हिंदी में एक छोटा प्रवचन करने के बाद मैं अपने साथियों के साथ निकटवर्ती एक अन्य आशम में जा पहुंचा उस आशम के साधु का नाम था स्वामी कृष्णानन्द सुन्दर आकृती, लाल लाल गुलाबी गाल और सुद्रड स्खंद उनके पास ही एक पालतु सिम्हनी सोई हुई थी साधु महराज के आध्यात्मिक प्रभाव से जंकल के उस हिंस्ष्र पशु ने मांसाहार का परित्याक कल केवल दूद भात पर संतुष्ट रहना सीख लिया था स्वामी जी ने उस पिंगल वरणी पशु को अती आकर्शक गर्जना के साथ ओम का उच्चारन करना सिखा दिया था तपस्विनी बिली इसके पश्चाद एक तरण विद्वान साधु का दर्शन हुआ यात्रादैनन दिनी में श्री राइट ने अपनी आकर्शक शैली में उस साक्षातकार कवर्णन इस प्रकार किया है फोर्ड गाडी में हम लोगों ने चर मराते नौका पुल द्वारा गंगा पार की अनन्त जन मेदिनी में हमारी गाडी साम की तरह धीने धीरे सरक्ती हुई संकरी और टेडी मेढी गिलियों में से गुजरी रास्ते में योगा नंद जी ने नदी तट पर उस स्थान को भी दिखाया जहां बाबा जी के साथ श्री युक्तेश्वर जी गिरी का साक्षातकार हुआ था थोड़ी देर के पाद हम लोग कार से उतर कर कुछ दूर तक पैदल चले रास्ते में साधों की धूनी का घना धूआ भरा हुआ था तथा बालू में पैर घस जाते थे अंद तहा हम लोग मिट्टी और घास फूस से बने छोटे छोटे कुटीरों के समुह के बीच पहुंच कर एक कुटीर के सामने खड़े हो गए प्रवेश्द्वार बिल्कुल छोटा और किवाढ हीन था यह था अपनी असाधारन विद्वत्ता के लिए प्रसिध युवक साधू कर पात्री जी का आश्रम वहाँ पर वे धान के पीले चमकीले पुवाल के बिचोने पर पालती मारे बैठे थे उनके शरीर पर जो एक मात्र वस्त्र था और संभाव तहा एक मात्र संपत्ती भी वह थी एक गैरिक वस्त्र खंड जिसे उन्होंने कंधों पर ओड़ रखा था हम लोगों ने किसी प्रकार चोपाए के समान रेंग कर उस कुटी में प्रवेश किया और उनके चरणों पर प्रणाम किया उस समय उनके मुख पर एक दिव्य हसी खेल रही थी प्रविश द्वार पर एक लाल्टेन टिम्टिमा रही थी जिसके हिलते प्रकाश में कुटिया की दिवानों पर भिन भिन प्रकार की छायाएं भी नाच रही थी साधु महराज के नेत्र प्रसन्नता से चमक रहे थे उनकी श्वेत दंत पंक्ती की शोभा देखते ही बनती थी यद्यपी में उनकी हिंदी समझ नहीं पाता था तथा पि उनके मुख के भाव सहज ही समझ में आ जाते थे वे उत्साह, प्रेम और आध्यात्मिक गरिमा से ओत प्रोत थे उनकी महानता के विशय में किसी को संदेह नहीं हो सकता था भावतिक विश्व के प्रती अनासक्त व्यक्ती के सुखी जीवन की कल्पना की जिए वस्तर की समक्स्या से मुक्त, भोजन के लिए विविध व्यंजनों की इच्छा से मुक्त एक एक दिन के अंतर से रांधा हुआ भोजन ग्रहन करने से नियम का पालक हाथ में विक्षा पात्र तक नहीं, धन की जन्जट नहीं, रुपे पैसे के स्पर्ष से दूर, परिग्रह कृती से दूर, इश्वर में सदैव प्रगाढ विश्वास या तायात की चिंता नहीं वे किसी वाहन पर भी नहीं चड़ते, किन्तु निरंतर, पवित्र नदियों के किनारे किनारे परियटंग करते रहते हैं आसत्ती से दूर रहने के लिए वे किसी भी स्थान पर एक सप्ताह से अधिक नहीं रुपते और कैसा विनम्र भाव है उनका, वेदों के असाधारन ग्याता, काशी हिंदू विश्व विध्याले से म.A. और शास्त्री के उपाधिधारी उनके चरण तलों में बैठते समय मेरे मन में एक भव्य भावना जागरत हो उठी ऐसा प्रतीत हुआ कि उनका यह दर्शन वास्तविक और प्राचीन भारत को देखने की मेरी इच्छा का प्रत्युत्तर है क्योंकि वे आध्यात्मिक माहापुर्शों की इस भूमी के सच्चे प्रतिनिधी है मैंने करपात्रजी से उनके परिवराजक जीवन के संबंध में प्रश्न किया शीत रुतु के लिए आप अत्रिक्त वस्र नहीं रखते नहीं इतना ही परियाप्त है क्या आप अपने साथ पुस्तके रखते हैं नहीं जो लोग मुझसे कुछ सुनना चाहते हैं उन्हें मैं स्मरन शक्ती के सहारे शिक्षा दीता हूँ आप और क्या करते हैं? मैं गंगा के किनारे भ्रमन करता हूँ उनके इन शांत शब्दों को सुनकर मैं मन ही मन उनके जीवन के समान ही मधुर सादगी और निर उद्वेग शांती की आकांक्षा से अभिभूत हो उठा मुझे एमेरिका का और साथी अपने भारी उत्तर दाईतों का ध्यान हो आया एक क्षन के लिए खिन मन से मैंने सोचा नहीं योगानन्द इस जीवन में गंगा तरपर भ्रमन करना तुम्हारे भाग्य में नियत नहीं है सादू ने अपने आध्यात्मेक अनुभूतियों के विशय में मुझे कही बातें बताई तभी मैं हटात एक प्रश्न पूछ बैठा आप यह सब शास्र वचनों के आधार पर बता रहे हैं या अपने आंध्रिक अनुभूतियों का वर्णन कर रहे हैं उन्होंने एक सरल हसी के साथ उतर दिया आधा पुस्तकों के आधार पर और आधा अपने अनुभूतियों के आधार पर हम लोग थोड़ी देर ध्यानस्त बैठे रहे जब हम लोग उनके पवित्र सानिध्य का परित्याक कर बाहर निकले तब मैंने श्री राइट से कहा सुनहरे त्रण के सिम्हासन पर आसीन वे एक राजा है उस रात को हम लोगों ने मेले में खुले आकाश के नीचे जमीन पर बैठ कर पत्तल में ही भोजन किया पत्तलों के कारण भारत में बरतन आदी मांजने की जंजड बहुत कम रह गई है आकरशक कुम्भ मेले में हम लोग और दो दिन रुके उसके बाद वहाँ से वायवय दिशा में यमुना के तट परस्तित आगरा पहुंच कै मैंने एक बार और ताजमहल को देखा पुराने स्मृतियां जागरत हो आई मुझे वह दिन याद आ गया जब संग मरमर में उतकीर्ण स्वप्न के सौंदर्य से अभिभूत जितेंद्र मेरे पास खड़ा था वहां से हम लोग स्वामी केश्वानंद के वरिंदावन आश्रम की ओर चल पड़े केश्वानंद जी को खोज निकालने का मेरा जो उद्देश्य था उसका इस पुस्तक के साथ घनिष्ट संबंध है लाहिडे महाशे का जीवन चरित लिखने के लिए श्री युक्तेश्वर जी ने जो अनुरोध किया था उसे मैं भूला नहीं था भारत में अपने निवास के मध्य योगवतार जी के प्रत्यक्ष शिश्यों और संबंधियों से संपर्क सापित करने के प्रत्यक सुयोग का मैं उपियोग कर रहा था उन लोगों के साथ हुए वारतालाप को मैं व्रिस्तृत रूप से लिपिबध कर लेता था संबंधित घटनाओं की तिथियों का ठीक से मिलान कर लेता था तथा फोटोग्राफ पुराने पत्र एवं कागजात का संग्रह करता जाता था लाहडी महाशे संबंधी मेरी सामगरी निरंतर बढ़ने लगी मेरे सामने पुस्तक प्रणयन का जो शम साध्य भार था उसके विशे में सोच कर मुझे घबराहट सी होने लगी मैंने भगवान से प्राथना की कि हे प्रभू मुझे वह शक्ती दो जिससे मैं इस महान गुरू के जीवनी लेख के अपने करतव्य को सफलता पूर्वक निभा सकूँ उनके अनेक शिश्यों को यह आशंका हो रही थी कि उनके गुरू के विशे में लिखित विवरण से कहीं उनके गुरू का अवमूल्यन न हो जाए या उनके संबंध में कुछ गलत वर्ण न चप जाए एक बार पंचानन भट्टाचार ने मुझसे कहा था कि कोई भी लेखक अवतारी पुर्शों की जीवनी नहीं लिख सकता योग अवतार लाहडी महाशे के अन्य प्रमुख शिश्य भी अपने अमर गुरू को अपने अंतह करण में ही छिपाए रखना चाहते थे तथा पी लाहडी महाशे ने अपनी जीवनी के विशे में जो भविश्यवानी की थी उसे ध्यान में रखते हुए मैंने उनके बाहरी जीवन के तथ्यों का संग्रह करने एवं उन तथ्यों के सत्या सत्य का प्रमान खोज निकालने में कोई चेष्टा नहीं रखी स्वामी केशवा नंद जी ने विरंदावन स्थित अपने कात्याइनी पीठ आश्रम में हमारे दल का हार्दिक स्वागत किया आश्रम के चारों और सुन्दर उध्यान था तथा उसका विशाल भवन इंठों से बना हुआ था जिसमें काले काले खंबे लगे हुए थे वे तुरंद हमें बैठक काने में लिया ले गए जिसके औसारे में लाहडी महाशे का चित्र टंगा हुआ था स्वामी केशवानंद जी की आयू नब्बे वर्ष के लगभग थी परंद उनके सुगठित शरी से शक्ती और स्वास से फूटा पड़ रहा था सुदीर घकेश और हिम श्वेद दाड़ी तथा आँखों में आनंद की चलक वे प्राचेन रिशी के मूर्थ रूप थे मैंने उनको बताया कि मैं भारत के गुरुवों से संबन्दित अपनी पुस्तक में उनका भी उलेख करना चाहता हूँ महान योगी लोग परायहा अधिक नहीं बोलते तथा पि मैंने हस्ते वे आगरह पूर्वक अनुरोथ किया कि कृपया अपने पूर्व जीवन पर कुछ प्रकाश डालिये केशवानन्द जी ने विनमर भाव से कहा मेरे बाह्य जीवन के संबन्द में कोई उलेखनी ये बात ये नहीं है वस्तुतहा मेरा सारा जीवन हिमाले के निर्जन परवतों में एक शांत गुफा से दूसरी शांत गुफा में पैदल घुमते हुए व्यतीत हुआ है कुछ समय तक हरिद्वार के बाहर बड़े बड़े व्रक्षों के बीच एक छोटे से आश्रम में में रहता था वह एक शांत स्थान था जहां बहुत कम यात्री जा पाते थे क्योंकि उस उक्षेत्र में भारी संख्या में गेहुण सर्प निवास करते थे इतना कहकर केशवानंद जी मुस्कुरा उठे उन्होंने पुनह बताया बाद में गंगा की बाढ़ उस आश्रम को और साथ ही गेहुए वन सांपों को भी बहा ले गई उसके बाद मेरे शिश्यों की सहायता से यह वरिंदावन आश्रम तयार हुआ है हमारे दल के एक सदस्य ने स्वामी जी से पूछ लिया कि हमाले के व्याग्रों से उन्होंने अपनी रक्षा कैसे की स्वामी केश्वानन्द ने अपना सिर हिलाती हुए कहा कि हमाले जैसी उन्ची आध्यात्मिक भूमी पर जंगली जानवर योगियों को कदाचित ही परेशान करते हैं एक बार जंगल में बाग के साथ मेरा सामना हो गया पर मेरे मुख से जो हटात ध्वनी निकली उसे सुनकर बाग पत्थर की मूर्ती की तरह जड़ हो गया उस घटना के स्मुनती से स्वामी जी पुनहम स्कुरा उठे उन्होंने पुनह बताया कि बीच-बीच में मैं एकांतवास छोड़कर अपने गुरू से मिलने बनारस जाया करता था हिमाले के जंगलों में मेरे अनवरत परिभ्रमन के लिए वे मेरा परिहास करते थे उन्होंने मुझ से एक बार कहा कि तुम्हारे पाउं में भ्रमन चक्र है मुझे इस बात की खुशी है कि हमाले परवतमाला तुमको परिभ्रमन रत रखने के लिए परियाप्त विशाल है केशवानन्द की बात जारी रखी लाहडी महाशे ने अपने महा प्रयान के पहले और बाद में भी अनीक बार मुझे संदेह दर्शन दिया है उनके लिए हिमाले का उन्चे से उन्चा स्थान भी अगम्य नहीं है दो घंटे बाद वे हमें लेकर भोजन कक्ष में पहुंचे मैं तो मन ही मन घबरा उठा यहां भी पंद्रह प्रकार के व्यंजन अमरिका से आये अभी एक वर्ष से कम भी समय हुआ था पर भारती आतित्य के फलसुरूप इस अल्प अवधी में ही मेरा वजन पचास पॉंड बढ़ गया था पर मेरे सम्मान में आयोजित अनन्त भोजों में यतन पूरवक तैयार की गई भोज सामग्रियों को अस्विकार कर देना चरम अभधरता ही होती भारत में हरश्ट पुष्ट देह वाला अलमस्त स्वामी एक मनोरम दृष्य माना जाता है रात्री भोजन के उपरांद केशवानन्द जी मुझे एक एकांत कोने में ले गए जहां उन्होंने कहा मेरे पास आपका आगमन और प्रत्याशित नहीं है आपके लिए मेरे पास एक संदेश भी है मैं आश्चर ये चकित हो था केशवानन्द जी से मिलने की अपनी योजना के विशे में मैंने किसी को भी कुछ नहीं बताया था केशवानन्द जी कहने लगे गत वर्ष बद्री नारायन के निकट उतरी हिमाले में भ्रमन करते समय मैं रास्ता भूल गया था और एक प्रशस्त गुफा में जा पहुंचा था गुफा खाली थी हालांकि उसके अंदर एक गढ़े में धूनी जल रही थी मैं अगनी के पास बैठ कर यह सोचने लगा कि इस एकांद गुफा में आखिर कौन निवास करता है मेरी आखे सूर्य किर्णो जुवल गुफा द्वार की ओर लगी हुई थी इतने में मेरे पीछे से ध्वनी आई केश्वा नंद तुम्हें यहां पाकर में अत्यंत प्रसन हुआ हूँ चकित होकर मैंने द्रिष्टी पीछे घुमाई बाबाजी को देखकर मैं एक दम स्थबित हो उठा गुफा के एक कोने में परम गुरो सशरीर आविर्भूत हुए थे अनेक वर्षों के बाद उनका पुनह दर्शन पाकर मेरे आनंद की सीमा नहीं रही मैंने उनके चर्णों में साश्ठांग प्रणाम किया बाबाजी ने कहा मैंने ही तुम्हें मुलाया है इसी कारण तुम रास्ता भूलकर इस गुफा में पहुँच गए हो जो इस समय मेरा अस्थाई निवास है बहुत दिन के बाद हमारी तुम्हारी भीट हुई है तुमसे एक बार पुनहा मिलकर मुझे बड़ी खुशी हुई है अगर गुरु ने कुछ मंत्रों का उच्चानन करते हुए मुझे आशिरवात दिया तद पश्चाद उन्होंने कहा मैं तुम्हें योगानंद के लिए एक संदेश देता हूँ भारत लोटने के बार वे तुम्हारे पास आएंगे योगानंद अपने गुरु एवं लाहिडी के अन्य कई जीवित शिश्यों से संबंधित अनेक विश्यों में पूरुन तहा व्यस्त रहेंगे उस समय उनको बता दीना कि उनकी आतुर आशा के होते हुए भी कि इस बार मैं उनसे भेंट नहीं कर सकूंगा किन्तु किसी अन्य अवसर पर उनसे मिलूंगा स्वामी केश्वा नंद जी के मुकसे बाबा जी का यह सांत्वना दायक संदेश पाकर मैं भावा भी भूत हो उठा मेरे मन के किसी कोने में इस प्रकार के मौन ख्षोब का जो संचार हुआ था वह उसी ख्षण लुप्त हो गया कुम्भ मेले में बाबा जी का दर्शन न मिलने का जिसकी ओर श्री युक्तेश्वर जी ने इंगित भी कर दिया था अब मुझे कोई क्षोब नहीं रह गया आश्रम में एक रात आति थिलाब कर हमारा दल दूसरे दिन अपरान में कलकत्ता के लिए चल पड़ा यमुना नदी के एक पुल पर से हमारी गाड़ी गुजरने लगी तब व्रिंदावन के क्षिति पर सूर्यास्त बेला के अग्नी वर्णी आकाश का भव्य दर्शन करने का हमें सौभाग्य प्राप्त हुआ अस्ताचल गामी सूर्य की आभा से आकाश का सुलक्ती भट्टी के समान लाल रंग नीचे शांद जल में प्रतिबिम्बित हो रहा था श्री कृष्ण ने अपनी बाल लीलाओं से यमुना तट को प्रवित्र किया है यही पर उन्होंने गूपियों के साथ निर्दोश और मधुर लीलाएं भी की थी इस प्रकार उन्होंने भगवान के अवतार और उनके भक्तों के बीच वर्तमान चिरंतर दिव्य प्रेम की जहांकी प्रस्तुत की थी अनीक पास्चात के टीका कारों ने भगवान कृष्ण के जीवन को समझने में भूल की है शास्रिय रूपक केवल आक्षरिक अर्थ लगाने वाले लोगों को भ्रम में डाल देते हैं एक अन्वादक की एक हासे कर भूल यहां उदाहरन के रूप में दी जा सकती है यह कहानी एक मध्य युगीन आत्मदर्शी संत रैदास या रवीदास से सम्बंधित है चर्मकार कुला वंतस रैदास ने समग्र मानवों के च्छपी आध्यात्मिक महिमा को अपने धंदे की भाषा में सरल भाव से इस प्रकार गाया था विस्तृत नील गगन के हेंठे रहे देवता चाम लपेटे एक पास्चात्यक लेखक ने रैदास के इस काव्य की जो स्पष्ट व्याख्या की है उसे सुनकर कोई भी हसे बिना नहीं रह सकते उसने लिखा था कि बाद में उन्होंने एक कुटिया बनाई और उसमें एक मुर्ती स्थापित की जिसे उन्होंने चमडे से तयार किया था और वे उसकी पूजा करने लगे रैदास महान संत कबीर के गुरु भाई थे रैदास के विशिष्ट शिश्यों में चित तोडगड की रानी भी थी उन्होंने अपने गुरु के सम्मान में एक भोज का आयोजन किया उस अवसर पर उन्होंने बहुत से ब्राहमनों को भी आमंत्रित किया था पर ब्राहमनों ने एक नीच वर्न चमार के साथ भोजन करना अस्वीकार कर दिया वे लोग अलग पंक्ती में बैठे और गरिमा के साथ अलग बैठ कर भोजन करने लगे पर आश्चर्य हर ब्राह्मंट की अपने पास रैदास बैठे दिखाई देने लगे इस सामोहिक अंतर दर्शन के परिणाम स्वरूप चितोड में विशाल आध्यात्मेक पुनर जागरन घटित हुआ हमारा छोटा सा दल दो-तीन दिनों में ही कलकत्ता पहुंच गया मैं भी श्री युक्तेश्वर जी के दर्शन करने के लिए अत्यन्त उतकंठित था परन्तु उस समय मुझे घोर निराशा हुई जब मुझे यह ज्यात हुआ कि वे इस समय श्री रामपुर में नहीं बलकि तीन सो मील दूर दक्षिन में स्तित पुरी में है गुरू के कलकत्ता के एक चेले अतुलचंदर राय चौधरी के पास उनके एक गुरू बंधू ने आठ माच को इस आशे का तार भेजा कि अविलंब पुरी आश्रम में आ जाईए इस तार की सूचना मेरे कानों में भी पहुंच गई उनका मरमार्थ समझने में मुझे देद नहीं लगी मैं धम से घुटनों के बल बैठ गया और भगवान से गुरू के जीवन की रक्षा के लिए प्रार्थना करने लगा पिताजी के घड से ट्रेन पकड़ने के लिए जाही रहा था कि मुझे अपने अंतर में एक दिव्यवानी सुनाई पड़ी आज रात को पुरी मत जाओ तुम्हारी प्रार्थना स्वीकार्य नहीं है प्रभू दुख से व्याकुल होकर मैंने कहा तेरी इच्छा मेरे साथ पुरी में रसा कशी करनी की नहीं है क्योंकि वहां गुरुदेव के जीवन के लिए मेरी अनवरत प्राथनाए तुझे अस्वीकार करनी ही होंगी क्या फिर उनको उच्चतर कर्तवियों के लिए तेरे आदेश अनुसार जाना ही पड़ेगा अपनी अंतर ध्वनी की आग्या के अनुसार उस रात मैंने पुरी के लिए प्रस्थान नहीं किया दूसरे दिन शाम को मैं ट्रेन में सवार हुआ रास्ते में साथ बजे आकाश में अचानक एक काला सुक्ष्म मेग छा गया बाद में जब ट्रेन धड़ धड़ाती हुई पुरी की ओर बढ़ रही थी अंतर दर्शन में श्री उक्तेश्वर जी मेरे सामने प्रकट हो गय वे अत्यन्त गंभीर मुद्रा में बैठे थे और उनके दोनों और प्रकाश था क्या सब कुछ शेश हो गया? मैंने विने पुर्वक हाथ उपर उठाए उन्होंने सिर हिलाया और उसके बाद वे धीरे धीरे अद्रश्य हो गये जब मैं दूसरे दिन पुरी स्टेशन के प्लैटफॉर्म पर आशा के विपरीत आशा संजोय खड़ा था तब एक अग्यात व्यक्ती ने मेरे पास आकर कहा क्या आपने अपने गुरू के देहत्या की ख़वर सुन ली है? और कोई भी शब्द ना कहते हुए उक्त व्यक्ती मेरे पास से चला गया मुझे कभी इस बात का पता नहीं लग सका कि वह व्यक्ती कौन था या उसे यह कैसे मालूम हुआ कि मैं कहा मिलूँगा मैं सन रह गया और प्लैटफॉर्म की दिवार पर ढल पड़ा मैं यह जान गया कि मेरे गुरुदेव नाना उपायों से मेरे पास यह हृदय विदारक समाचार पहुंचाने की चेश्टा कर रहे है मन में पच्चंड विद्रोह उबल रहा था और मेरा हृदय ज्वाला मुखी के समान धदक रहा था जब मैं पुरी आश्रम में पहुंचा तब मेरा धीरज तूट चुका था उस समय अंतर में बार बार एक मृदु ध्वनी होने लगी धैर यधारन करो, शांत हो मैंने आश्रम के उस कमरे में प्रवेश किया जहां पदमासन में बैठा गुरुदेव का निश्व प्राण शरीर कल्पनातीत रूप में जीवन्त के समान लग रहा था उस समय भी उनका शरीर अत्यांत स्वस्त एवं कमनी था कुछ दिन पहले मेरे गुरु को हलका बुखार अवश्य हुआ था पर अनन्त धाम में आरोहन के एक दिन पूर्व उनका शरीर पूर्ण तहा स्वस्त हो गया था मैं उनके प्रिय शरीर के ओर बारम बार देखता था पर किसी भी तरह में यह नहीं अनुभव कर पाता कि उसमें से प्राण चला गया है उस समय भी उनका गात्र चर्म चिकना और कूमल था उनके आनन पर स्वर्गे आनन्द की शांती विराजमान थी उन्होंने रहस्य मैं आमंतरन पर अंतिम मुहरत में सचेतन भाव से शरीर पर परित्या किया था मैं शोका विभूतों का चीत कार कर उठा बंगाल का सिम्ह आज चला गया दस मार्च को मैंने उनकी अंतिम विधी संपन्न की पुरी आश्रम के उध्यान में सन्यासियों की प्राचिन शास्त्रिय परंपरा के अनुसा श्रीयुक तेश्वर जी के पार्थि शरीर को समाधी दी गई बाद में गुरुदेव का तिरो भाव उत्सव मनाने एवं उनके शद्धान जली अर्पित करने के लिए निकट और दूर सब जगह से उनके शिश्य महा विशुन संक्रांती अर्थात वसंत संपात के अवसर पर एकत्र हुए कलकत्ता के एक प्रमुख अंग्रेजी दैनिक अम्रुद बाजार पत्रिका ने उनके चित्र के साथ निम्नांकित विवरन प्रकाशित किया 21 मार्च को पुरी में श्रीमत स्वामी श्रीक तेश्वर जी गिरी महाराज के तिरोभाव के उपलक्ष में भंडार संपन्न हुआ इस अवसर पर उनके बहुत से शिश्य पुरी पहंचे थे तिरोभाव समय के समय उनकी आयू 81 वर्ष की थी स्वामी जी महराज श्रीमत भगवत गीता के श्रेष्ट टीकाकार और व्याख्याता थे इवं काशी के श्री श्यामा चरन लाहिडी महाशय के एक अग्रगण्य शिश्य थे स्वामी जी भारत में कई योगदा, सत्संग, सेल्फ रियलाइजेशन फेलोशिप केंद्रों के संस्थापक थे और उस योग आंदोलन के महान प्रणीता भी थे जिनका उनके पट्रशिश्य स्वामी योगानंद पस्चिम में प्रचार कार्य कर रहे थे यह श्री युक्तेश्वर जी की भवश्यद द्रिष्टी एवं गहन अनुभूती ही थी जिस से स्वामी योगानंद को समद्र पार जाने और अमरिका में भारतिय गुरुओं के संदेश का प्रचार करने की प्रेरना मिली भगवद गीता एवं अन्य शास्त्रों की उनकी व्याख्या प्राच्च और पास्चात्य दोनों दर्शनों के गंभीर ज्ञान का परिचायक है और पूर्व तथा पस्चिम के बीच एक्य साधना के लिए पथ प्रदर्शक बन गई है श्री युक्तेश्वर जी सभी धर्मों की एक्ता में विश्वास करते थे अतहा उन्होंने धर्मे वैज्ञानिक भाव के संचार के लिए विवेद धर्मों और संप्रदायों के अग्रगण्य पुरुशों के सहयोग से साधू सभा की स्थापना भी कि थी अपने देहान्त के समय उन्होंने स्वामी योगानंद को साधू सभा के अध्यक्ष के रूप में अपना उत्तरधिकारी मनोनित किया है ऐसे महान पुरुशों को खोकर भारत आज वस्तुतहा दीन हो गया है जिन्हें उनके सानिध्यलाब का सौभाग्य प्राप्त हुआ वे अपने अंतह करण में भारत की उसी सच्ची संस्कृती और साधना को आत्म साथ करें जो श्री युक्तेश्वर गिरी जी में मुर्ति मंत हो उठी थी मैं कलकत्ता लोट आया उनकी अनेकानेक पवित्र स्मृतियों से युक्त श्री रामपुर आश्रम में प्रवेश करने का मुझे साहस नहीं हो रहा था अतह मैंने श्री युक्तेश्वर जी के छोटे शिश्य प्रफुल को श्री रामपुर से अपने पास बुला लिया और उसे रांची विध्याले में भड़ती कराने की व्यवस्था कर दी प्रफुल ने मुझे बताया कि उस दिन प्रातहकाल जब आपने कुम्भ मेले के लिए प्रस्थान किया तब गुरुदेव धप से मेच पर बैठ गए और कहने लगे योगानन चला गया योगानन चला गया फिर उनने संतप्त हरिदे से रहस्य पूंग धंग से कहा मुझे उसे किसी और प्रकार से बताना पड़ेगा तत पश्चात वे घंटों मौन बैठे रहे उसके बाद मेरे दिन व्याख्यान कक्षाओं भेंट साक्षात कर तथा पुराने मित्रों के साथ पुनर मिलन में कटने लगे खोंकली हसी और अनवरत कार्य व्यस्त जीवन में एक काले विशाद का स्त्रोत भेचला था मेरी सारी अनुभुतियों के बालुका तट के बीच में दोनों तटों को परिप्लावित करने वाली जो आनन सरिता अब तक अविराम गती से प्रभावित होती आ रही थी उसे इस विशाद ने एकदम पंकिल कर दिया था संतप्त आत्मा के गहन तल से मैं मौन भाव से चीख उठा देवता स्वरूपवे संत कहां चले गए कोई उत्तर नहीं मिला मेरे मन ने मुझे आश्वासन दिया यह उचित ही है कि गुर्देव का परमात्मा के साथ पून मिलन हो गया है वे अमर लोग के स्वर्ग राज्य में निरंतरन रूप से विराजमान हैं मेरे हरदय ने विलाप किया अब तुम उन्हें पुराने श्री रामपुर आश्रमें पुना कभी नहीं देख सकोगे अब तुम कभी भी अपने मित्रों को उनसे मिलने के लिए नहीं ला सकोगे और ना अब घर्व के साथ यही कह सकोगे कि देखो ये हैं भारत के ग्यान अउतार श्री राइट ने जून के प्रारंभ में हमारे दल के बंबे से पश्चिम के लिए जहाद से प्रस्थान करने की सारी विवस्था कर डाली मैं मास में एक पकवारे तकल कत्ता में विदाई भोज और वक्तरता आदी के कारेक्रम चलते रहे तत पश्चात, कुमारी, बलेच, श्री राइट और मैंने अपनी फोर्ड गाड़ी में बैट कर बंबे के लिए प्रस्थान किया हम लोगों के बंबे पहुंचने पर जहाज के अधिकारियों ने यात्रा स्थगित कर देने के लिए कहा क्योंकि फोर्ड गाड़ी के लिए जहाज में जगह नहीं थी पर हमें फोर्ड गाड़ी की यूरोप में नितान आविशक्ता पढ़ने वाली थी मैंने सर्खेद श्री राइट से कहा कुछ चिंता नहीं, मैं एक बार और पुरी लोटना चाहता हूँ मैंने मन ही मन कहा मेरे आंसों को पुनह मेरे गुरु की समाधी का अविशेक करने दो इती श्री परिच्छेद